A very good morning to all my dear students. Students, आज हम Google Classroom में कैसे एंटर करेंगे, कैसे इनविटेशंस को एक्सेप्ट करेंगे और कैसे ऑनलाइन क्लास में एंटर करेंगे, ये हम सीखेंगे। सबसे पहले आपको अपने मेल पे जाना पड़ेगा। मेल पे जाने के बाद आपको देखना है राइट हैंड साइड के ऊपर में एक आइकन दिख रहा है, वो आइकन पे क्लिक करना है। आपको स्कूल से दी गई Gmail id से लॉगिन करना है। पिछले वीडियो में मैंने आपको कैसे लॉगिन करना है ये बताया था, और आपने अगर लॉगिन किया है तो नीचे में आपको स्कूल की आईडी दिखेंगी, आपको उस पर क्लिक करना है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपका स्कूल का जीमेल यहाँ पे खुल जाएगा। अब आपको वापस आना है और आपको अपने क्लासरूम को ओपन करना है। जब आप क्लासरूम को ओपन कर लेंगे तब आपको फिर से राइट हैंड साइड के ऊपर वाले आइकन पे देखना है। ये अभी भी हो सकता है आपके फ़ोन के Gmail id से लॉगिन हुआ हो, आपको उसे वापस स्कूल के आईडी पर लाना है। जैसा कि मैंने बताया, अगर आपने प्रीवियसली लॉगिन किया था तो जब आप इस आइकन को टच करेंगे तो नीचे में आपको आपकी स्कूल की लॉगिन आईडी दिखेंगी, आपको उसे टच करना है। जैसे ही आप टच करोगे तो टीचर्स ने ऑलरेडी आपको क्लासरूम में ऐड कर लिया है, आपको सिर्फ उसे ज्वाइन करना है। तो आप लोग ज्वाइन पे क्लिक करेंगे, class three A S S T join. जैसे ही मैं ज्वाइन पे क्लिक करूंगा तब मेरी क्लास ज्वाइन हो जाएंगी। देखिए मैं क्लासरूम में एंटर कर चुका हूं। वैसे ही मैं दूसरी क्लासेस को भी ज्वाइन करते जाऊंगा। टीचर्स ने आपको पहले ही आपके आईडीज़ पे इनविटेशन दिया है, तो आप जब भी अपना क्लासरूम खोलेंगे तो आपको यहाँ पर डायरेक्टली ज्वाइन का ऑप्शन दिखाएगा, आप उसे ज्वाइन कर लीजिए। अब हम हमारे Google Meet में चलते हैं। जब आप Google Meet को ओपन करेंगे फिर आपको अपने राइट हैंड साइड के ऊपर में एक और एक आइकन दिखेगा। हो सकता है कि ये आपके फ़ोन के पर्सनल Gmail id से लॉगिन हो, आपको उसे स्कूल के आईडी से लॉगिन करना है। हमने पिछले बार सभी प्रोसेस कंप्लीट कर ली थी, इसीलिए जब मैं यहाँ पे टच करूँगा तो मुझे नीचे में स्कूल की डेमोन्स्ट्रेशन आईडी दिखेगी।
मैं इसे क्लिक कर लूँगा। फ्रेंड्स, अब हम ऑनलाइन क्लास में एंटर करना सीखेंगे। उसके लिए सबसे पहले आपको अपने Google Classroom को ओपन करना पड़ेगा और साथ में आपके पास आपका टाइम टेबल भी रहना इम्पोर्टेंट है। टाइम टेबल में आपके टाइम स्लॉट्स अवेलेबल है और ये टाइम स्लॉट्स पे ही आपकी क्लास चालू होंगी। अब हम अपने Google Classroom को ओपन करेंगे। Google Classroom में ओपन करने के बाद मेरी पहली class for example demo class है, तो मैं डेमो क्लास को ओपन कर लूँगा। जैसे ही मैं डेमो क्लास को ओपन करूँगा, मुझे राइट हैंड साइड में तीन आइकन दिखेंगे। तीन आइकन में सबसे लास्ट वाला आइकन वीडियो जैसा दिख रहा है। आपको उस वीडियो पे क्लिक करना है। जब आप इस वीडियो पे क्लिक करोगे तब ये ऑटोमेटिकली आपको आपके Google Meet पर डायरेक्ट कर देगा। तो जैसे कि आप सब देख सकते हैं, वो आइकन ने आपको डायरेक्टली आपके Google Meet पे ज्वाइन कर दिया है और आपको बस अब ज्वाइन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप ज्वाइन पे क्लिक करोगे, आप क्लास में ज्वाइन हो जाओगे। सो स्टूडेंट्स, अब हमने इस Live Class को ज्वाइन कर लिया है। स्टूडेंट्स, नीचे आपको काफ़ी सारे आइकन दिख रहे हैं। आपको सबसे पहले अपने आप को म्यूट करना है। स्टूडेंट्स, आपको हमेशा अपने आप को क्लास में एंटर करने के बाद म्यूट करना है और टीचर्स के सारे इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करना है। जब आपको टीचर्स इंस्ट्रक्ट करेंगे कि अब आपकी क्लास ख़त्म हो चुकी है, तब आपको नीचे रेड आइकन, जिसे एंड कॉल कहते हैं, उसे क्लिक करना है और आप वापस अपनी डेमो क्लास में पहुंच जाएंगे। फ्रेंड्स, अब हम वापस हमारी डेमो क्लास पे आ चुके हैं। अब मुझे नेक्स्ट क्लास में एंटर करना है। नेक्स्ट क्लास में एंटर करने के लिए मैं वापस बैक, मुझे मेरी क्लास थर्ड बी इंग्लिश में जाना है, क्योंकि अब मेरा इंग्लिश का पीरियड है, इसीलिए मैं इंग्लिश थर्ड बी क्लास को क्लिक करूंगा। क्लिक करने के बाद मुझे राइट हैंड साइड के ऊपर में फिर से तीन आइकन दिख रहे हैं। मैं वीडियो के आइकन को क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद फिर से ये मुझे मेरे Google Meet पर डायरेक्ट कर देगा। अगेन हम ज्वाइन पे क्लिक करेंगे तो हम फिर से क्लास को ज्वाइन कर लेंगे।